गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि ऐसी ट्रिक के बारे में जो कि आप लोगों को in order, pre order, post order traversal किसी भी ट्री को देखकर बताना आप लोगों के लिए मुमकिन करा पाएगी। और ये ट्रिक यकीन मानो यार इतनी ख़तरनाक है कि अगर कल आपका एग्जाम है या फिर अगर एक घंटे बाद भी आपका एग्जाम है और आपको in order, pre order, post order traversal के बारे में समझना है तो यार आप लोग इस वीडियो को देखकर 110 क्या 1000% गारंटी है कि समझ जाओगे। तो चलो यार मैं जल्दी से इस ट्रिक को बताऊँगा, ज़्यादा टाइम आपका नहीं खाऊंगा। मैं ये अज्यूम करूँगा कि यार आप ये कोर्स अगर नहीं भी देख रहे हो और आपको कुछ भी नहीं पता है आपको ट्रैवर्सल के बारे में, तब भी आप लोग जो है एक ट्री को देखकर उसका ट्रैवर्सल निकाल सको। मान लो ये मेरा एक बाइनरी ट्री है। अब यार बाइनरी ट्री तो पता ही होगा यार, इतनी क्लासेस तो आप लोग गए ही होगे, आपने ये इस तरह से चित्र तो देखा होगा। अगर आपने ये चित्र देखा है, अगर नहीं देखा है तो यार थोड़ा मुश्किल है आपके लिए। मुश्किल क्या है तब भी आसान बना दूंगा यार मैं, कोई ऐसी बात नहीं है। देखो ये इस चित्र को कहते हैं बाइनरी ट्री और इसके ट्रैवर्सल पूछे जाएंगे आपसे कि भाई InOrder Traversal क्या है। अभी ट्रैवर्सल क्या है भाई, इसको घूमने का तरीका, सिंपल सी बात, ठीक है। तो इसको घूमने के कितने तरीके हो सकते हैं, इसको घूमने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। पहले सात में मैं जाऊँ, फिर एक में जाऊँ, सॉरी दो में जाऊँ, एक में जाऊँ, ज़ीरो में जाऊँ, फोर में जाऊँ, या सात दो ज़ीरो चार एक, मतलब अलग अलग तरीके होते हैं एक ट्री को ट्रैवर्स करने के। और उनमें से एक तरीका होता है InOrder, PreOrder और PostOrder Traversal. तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ कि अगर आप लोगों को किसी भी ट्री का PreOrder Traversal निकालना है तो आप लोग क्या करोगे। अगर आपको किसी भी ट्री का PreOrder Traversal निकालना है तो आप लोग क्या करोगे, यहाँ पर उसके लेफ्ट में, उसके लेफ्ट में लाइनें खींच दो, उसके सेंटर से लेफ्ट के, आ, लेफ्ट की तरफ को लाइनें खींच दो। सेंटर मतलब ये जो सेंटर है इसमें ऐसे करके आप अगर इस सर्कल को दो में बांटते तो आप ऐसे बांटते, यहाँ पर लाइन खींच के बांटते ऐसे, लेकिन अभी आप सिर्फ उसकी लेफ्ट वाली लाइन बना लो, ठीक है। ये कर लिया आपने। आपको अपनी गाड़ी यहाँ से स्टार्ट करनी है और इसको रोड मानना है। किसको रोड मानना है, इस ट्री को रोड मानना है, ठीक है। आप लोग क्या करो कि मैं ज़रा कलर चेंज करता हूँ आप लोग को बताने के लिए। आप लोग क्या करो कि गाड़ी स्टार्ट करो यहाँ से, यहाँ से आपको गाड़ी स्टार्ट करनी है। और जैसे ही आप लोग पहुँचो किसी भी लाइन को काटते हुए तो आप उसको यहाँ पर लिख दो नोट को। जैसे कि मैंने सात को काटा, मैंने यहाँ पर लिख दिया। मैंने दो को काटा, मैंने दो को यहाँ पर लिख दिया। फिर मैं ऐसे आऊँगा तो मैंने किसको काटा, मैंने ज़ीरो को काटा। फिर मैं यहाँ पर ऐसे आऊँगा, गाड़ी मेरी ऐसे चलेगी। फिर मैं ऐसे इस नोट को काटूंगा तो मैं चार लिखूंगा, ठीक है। फिर मैं ऐसे अपनी गाड़ी को चलाऊंगा, मिलाता हुआ रोड से, मिलाता हुआ मिलाता हुआ, किसी नोट से मैं नहीं मिला, फिर मैं एक। तो ये होता है हमारा PreOrder Traversal कि भाई लेफ्ट साइड में लाइन ड्रॉ करनी है और लेफ्ट साइड में लाइन ड्रॉ करने के बाद आप लोगों को गाड़ी यहाँ से स्टार्ट करनी है। मैं यहाँ पर एस लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं अच्छे से लिख देता हूँ एस को, और ये एस मैंने यहाँ पर लिखा है, ये स्टार्टिंग पॉइंट हो गया आपका। यहाँ से स्टार्ट करते हुए आपको गाड़ी चलानी है, ऐसा मान के कि एक रोड है, ये एक मैग्नेटिक रोड मान लो, और गाड़ी आपकी लोहे की है। आप अगर इस पर चला रहे हो तो आप जैसे जैसे लाइनों को काटते जाओगे वैसे वैसे आप लोग क्या करोगे, वैसे आप उस नोड को लिखोगे। ये होता है PreOrder Traversal. क्या होता है, PreOrder Traversal, PreOrder Traversal.
अब अगर मान लो मुझे निकालना है PostOrder Traversal, तब मैं क्या करूँगा, सेम ट्री में मान लो मुझे निकालना है PostOrder Traversal, तो यार जल्दी से मैं PostOrder Traversal के लिए इस ट्री को फिर से बना लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर था सात, उसके बाद यहाँ और यहाँ पर मेरा दो और यहाँ पर एक और उसके बाद ज़ीरो और चार, ठीक है। तो यहाँ पर ज़ीरो और यहाँ पर चार। यार ये ट्रिक बहुत खतरनाक है, इतनी खतरनाक है कि आप भी कहोगे कि यार मज़ा ही आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आपको निकालना है PostOrder Traversal तो आप राइट साइड में वो रेड वाली लाइन बना लो जो मैंने ऊपर लेफ्ट में बनाई थी। इस बार आप राइट साइड पे बना लो, मैं बना रहा हूँ राइट साइड पे लाइन्स, लाइन बना लो। गाड़ी कहाँ से स्टार्ट करनी है भाई, गाड़ी वहीं से स्टार्ट करनी है जहाँ से स्टार्ट करी थी, ठीक है। गाड़ी का कलर भी सेम रखूँगा मैं, ठीक है, ताकि कंसिस्टेंसी रहे। अब आपको क्या करना है, गाड़ी यहाँ से स्टार्ट करनी है, ऐसे गाड़ी चलानी है, कोई हम नोड नहीं काटे, हम ज़ीरो काटे, ज़ीरो को यहाँ लिखेंगे, ठीक है। फिर हम चलाएंगे गाड़ी अपनी, ऐसे चलाएंगे चलाएंगे चलाएंगे, फोर को काटे तो फोर लिखेंगे, ठीक है। दो को काटा हमने, यानी कि क्रॉस किया, दो को लिखेंगे। फिर उसके बाद अभी तक किसी को क्रॉस नहीं किया, वन को किया, फिर सेवन को किया, वन और सेवन, ये हो गया हमारा PostOrder Traversal, PostOrder Traversal, ठीक है। सिंपल है। और मैं एक और ट्री में आप लोगों को करके दिखाऊंगा और InOrder Traversal का भी आपको बता देता हूँ। पहले पहले InOrder Traversal का बता देता हूँ, फिर आप लोगों को मैं दोबारा करके बता दूंगा किसी दूसरे ट्री में, ठीक है। और आप आजमा लेना यार, ये टेक्निक काम करती है सब जगह। तो यार इस बार मैं ट्री जो है वो ग्रीन से बनाऊंगा। यहाँ पर सात और सात से दो नोट्स जुड़े हुए थे, एक था एक और एक था हमारा दो, तो यहाँ पर दो, यहाँ पर एक और उसके बाद यहाँ पर मैं फिर से ज़ीरो और फोर लिखूँगा, ठीक है, ज़ीरो और फोर। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि जो लाइन बनाऊंगा, जो मैंने पहले लेफ्ट और राइट पे बनाई थी, वो लाइन अब मैं कहाँ बनाऊंगा, वो लाइन मैं बनाऊंगा नीचे की तरफ, ठीक है, इस तरह, ठीक है। मैं रेड से ही बनाता हूँ वो लाइन को, फिर से रेड कलर से ही बनाता हूँ। तो यहाँ पर बनाऊंगा ऐसे, ठीक है, इस तरह से मैं यहाँ लाइन बनाऊंगा, इस तरह से यहाँ लाइन बनाऊंगा, इस तरह से यहाँ, यहाँ और यहाँ बनाऊंगा लाइन, ठीक है। ये लाइन बनाने के बाद मैं गाड़ी कहाँ से स्टार्ट करूँगा, गाड़ी वहीं से स्टार्ट करूँगा जहाँ से पहले करी थी। और मैं वापस से ब्लू कलर ले लेता हूँ और ब्लू कलर लेने के बाद मैं यहाँ से गाड़ी स्टार्ट करूँगा। ज़ीरो को मैंने काटा, फिर मैंने टू को काटा, लिख देता हूँ ज़ीरो टू, ठीक है। ज़ीरो के बाद मैंने टू को काटा, अभी तक मैंने किसी को नहीं काटा। फोर को मैंने काट दिया है, फोर लिख दूंगा यहाँ पर। फिर चलाता रहूँगा गाड़ी अपनी, चलाता रहूँगा। सात को मैंने काटा, सात को मैंने काटा, फिर चलाता रहूँगा गाड़ी अपनी, फिर एक को काटा, ठीक है। क्या आ गया ये मेरा, ये मेरा आ गया InOrder Traversal, InOrder Traversal. अब आप लोग पता है क्या कर सकते हो, आप लोग जो मैंने कोड दिया था ना ट्रैवर्सल का, इस ट्री को बना के, ये मैं यहाँ पर लिख देता हूँ यहाँ पर प्री, इस ट्री को बना के PreOrder Traversal ये है, PostOrder Traversal ये है और InOrder Traversal ये है। इस ट्री को आप लोग बना सकते हो दोबारा से और आप खुद से चेक कर सकते हो यार कि क्या ये PreOrder Traversal, PostOrder Traversal और InOrder ट्रैवर्सल्स मैंने सही लिखे हैं या नहीं लिखे हैं। और अगर आप लोग को लगता है कि मैंने सही नहीं लिखे तो मैं आप लोग को एक और तरीका बताता हूँ, यानी कि लॉजिकल तरीका बताता हूँ PreOrder, PostOrder और InOrder निकालने का, ठीक है। वो तरीका क्या है? वो तरीका मोस्टली यूज़ होता है, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं पहले ही कि वो जो तरीका है जो कि मैं अभी बताने वाला हूँ वो मैंने आप लोगों को पिछले वीडियोस में भी बताया। अगर आप मेरे डेटा स्ट्रक्चर कोर्स को शुरू से देख रहे हैं, अगर आपका कल एग्जाम है और आप इस वीडियो को सर्च करके आ गए हैं और आपके पास पूरा कोर्स देखने का टाइम भी नहीं है, आप देखना नहीं चाहते हैं, काफ़ी आलसी हैं, तो आप लोग जो है ये तरीका अपना सकते हैं बड़े ट्रीज़ के लिए। अब जो मैं बता रहा हूँ वो थोड़ा लॉजिकल तरीका है, तो अगर आप जानना चाहते हो लॉजिकल तरीका कि भाई post order, pre order, in order अगर आप कोड करना चाहते हो उनको तो आपको क्या लगाना है, वो मैंने पहले भी बताया, अभी फिर से बता रहा हूँ, ठीक है। ये जो ट्री है आपको क्या करना है, PreOrder का मतलब क्या होता है, PreOrder का मतलब होता है कि आप लोग क्या करें, आप लोग सबसे पहले विजिट करें, सबसे पहले तो आप लेफ्ट लिख लो यहाँ पर, ठीक है। प्री लिखा है तो सबसे पहले आप लोग रूट लिख लो, रूट, फिर लिख लो लेफ्ट, फिर लिख लो राइट, ठीक है। ये होता है हमारा PreOrder Traversal. अगर मैं यहाँ पर लिख लूँ, अगर मैं यहाँ, मैं इसको ऐसे कर देता हूँ यार, क्योंकि ना थोड़ा सा अच्छा लगेगा, ऐसे कर देता हूँ इसको मैं। PreOrder होता है root left right, PostOrder होता है left right root, left right root root. और जो हमारा InOrder होता है वो होता है लेफ्ट रूट राइट, ठीक है, लेफ्ट रूट राइट, ठीक है। इसको याद करने का तरीका क्या है, इसको याद करने का ये तरीका है कि जो लेफ्ट है वो हमेशा लेफ्ट में है, राइट हमेशा राइट में है। देखो लेफ्ट इधर है, राइट इधर है, लेफ्ट के राइट में राइट है, ठीक है, और राइट के लेफ्ट में लेफ्ट है, यानी कि लेफ्ट लेफ्ट साइड पे है, राइट राइट साइड पे, ये हमेशा है, ठीक है। PreOrder Traversal में रूट सबसे प्री पर है, ऐसा करके याद कर लो भाई। देखो सबसे पहले तो लेफ्ट राइट लिख देना है, फिर हमें रूट को फंसाना है इन, इन तीनों जगह में से, या तो यहाँ रहेगा या यहाँ रहेगा या यहाँ रहेगा एंड में, ठीक है। अगर यहाँ पर रहेगा रूट जहाँ पर मैंने अभी लिखा हुआ है तो PreOrder Traversal है, बीच में रहेगा तो InOrder Traversal है, और अगर एकदम एक्सट्रीम राइट में रहेगा यानी कि सबसे एंड में, पोस्ट में रहेगा यानी कि सबसे एंड में, प्री मतलब सबसे पहले, पोस्ट मतलब बाद में, तो बाद में रहेगा रूट अगर तो वो PostOrder Traversal होगा, और सबसे पहले रहेगा रूट अगर तो वो PreOrder Traversal रहेगा। एक बार ये आपको पता चल गया तो मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। सबसे पहले आपको रूट, रूट लिख देना है। अगर मुझे PreOrder Traversal निकालना है तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले यहाँ पर रूट लिख दूंगा, सात है मेरी रूट। उसके बाद मैं लेफ्ट सब ट्री को देखूंगा, ये जो लेफ्ट सब ट्री है मेरा इसको देखूंगा। लेफ्ट सब ट्री क्या है मेरा, मैं ज़रा कलर चेंज करके आपको दिखाता हूँ। तो लेफ्ट सब ट्री को ज़रा मैं हाईलाइट करने जा रहा हूँ यहाँ पर, ये मेरा लेफ्ट सब ट्री है, मैंने येलो से हाईलाइट किया है, ज़रा डार्क ना हो जाए इसलिए। ये मेरा लेफ्ट सब ट्री है, ठीक है, जिसको मैंने अभी डॉटेड लाइन से हाईलाइट किया है। इस लेफ्ट सब ट्री का मुझे ट्रैवर्सल पूरा का पूरा लिखना पड़ेगा ऐसे ही, ठीक है। तो वो मैं बाद में कर लूँगा, मैं ऐसे कहूँगा कि यार मैं इसको बाद में कर लूँगा।
उसके बाद मुझे राइट सब ट्री का करना है। राइट सब ट्री में तो सिर्फ वन है तो वन मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, इसको मैं बाद में खोल लूँगा, ठीक है। सेवन लिखा मैंने यहाँ पर, ठीक है। अब मैं इस सब ट्री को खोल लेता हूँ। सब ट्री का PreOrder Traversal क्या होगा, रूट लेफ्ट राइट। रूट क्या है टू, लेफ्ट क्या है जीरो, राइट क्या है फोर, और ये वन ऐसे ही आ जाएगा, यानी कि ये ब्रैकेट रिजॉल्व होके ये आ गया टू ज़ीरो फोर आ गया। देख लो आप लोग टू ज़ीरो फोर वाला जो सब ट्री है उसका PreOrder Traversal यहाँ पर लिख दिया। तो seven two zero four one ये हमारा PreOrder Traversal आ गया बाय डेफिनेशन कि भाई रूट लेफ्ट राइट अगर मैं करूँगा तो हमारा क्या होगा कि PreOrder Traversal निकल के आ जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, आप लोगों को PostOrder Traversal बताता हूँ। PostOrder Traversal मैं यहाँ पे ये मिटा देता हूँ PreOrder वाला। अब PostOrder बताता हूँ आप लोगों को। PostOrder बताने के लिए मैं क्या करूँगा, आप लोगों को बाय डेफिनेशन चलूँगा। PostOrder का मतलब लेफ्ट राइट फिर रूट, पहले लेफ्ट फिर राइट फिर रूट, ठीक है। तो पहले लेफ्ट, ठीक है, यानी कि जो मैंने डॉटेड सब ट्री लगाया वो तो यार उसका होता होगा कुछ, मैं उसकी जगह एक ब्रैकेट लगा दूंगा। फिर राइट, ठीक है, राइट में तो सिर्फ वन है तो वन लिख दूंगा, और रूट में सेवन है। अब हमें इस ब्रैकेट को रिजॉल्व करना है। ये ब्रैकेट किसका PostOrder Traversal है, इसका, क्योंकि हम PostOrder Traversal निकाल रहे हैं इस डॉटेड ट्री का। क्या होगा इसका PostOrder Traversal, भाई इसका भी लेफ्ट राइट और रूट होगा। लेफ्ट राइट रूट कर लो। लेफ्ट में क्या है, लेफ्ट में आपका जीरो है, राइट में क्या है फोर है, रूट में टू है, और ये वन सेवन तो हमारा रिजॉल्व था ही। ये आ गया हमारा PostOrder Traversal, इसको मैच कर लो इससे, ठीक है। ये भी तरीका है, मतलब मैं ये बता रहा हूँ, लेकिन बड़े ट्री के लिए ये जो ट्रिक बताई है ये बहुत काम आती है। चलो यार InOrder बचा है तो वो भी बता देता हूँ, ठीक है, InOrder Traversal भी बता देता हूँ। तो यार ज़रा इसको मैं ज़रा क्लीन करूँगा और अब आप लोग को InOrder Traversal बताऊँगा, ठीक है। InOrder Traversal में क्या होगा, InOrder Traversal भी बहुत आसान है। InOrder का मतलब है लेफ्ट राइट और रूट, ये है InOrder Traversal का मतलब, ठीक है। तो पहले लेफ्ट सब ट्री हो जाएगा, फिर उसके बाद रूट हो जाएगा, फिर राइट हो जाएगा। लेफ्ट रूट और राइट है InOrder का मतलब। तो लेफ्ट सब ट्री के लिए मैं ब्रैकेट बना दूंगा, ठीक है, उसके बाद रूट और उसके बाद राइट में तो वन है, ये वाला वन, ये वाला वन मैंने यहाँ लिखा है, ठीक है, और ये वाला सेवन मैंने यहाँ लिखा है, ठीक है। क्यों लिखा है भाई, ये जो है यहाँ पर राइट की जगह राइट लिखा है, रूट की जगह रूट लिखा है, लेफ्ट की जगह भी मैं रिजॉल्व करूंगा इस सब ट्री को। भाई ये सब ट्री बड़ा भी तो हो सकता था, अभी तो इसमें सिर्फ तीन नोट्स हैं, हो सकता है नीचे और नोट्स लगे होते तब मैं कैसे करता, तो वो भी मुझे देखना है अभी, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि आप लोग को बताता हूँ कि कैसे मैं इस ब्रैकेट को रिजॉल्व करूँगा। इस ब्रैकेट में मेरा सब ट्री क्या है, टू ज़ीरो फोर है, तो उसका भी मैं लेफ्ट रूट और राइट लिख दूंगा, और रूट लेफ्ट और राइट, लेफ्ट रूट और राइट कैसे लिखूंगा, ज़ीरो टू फोर, ठीक है, और सेवन वन तो था ही। ये आ गया मेरा InOrder Traversal, ठीक है, तो ये मेरा InOrder Traversal आ गया।
यार आई होप कि आप लोगों को ये ट्रिक समझ में आ गई है, InOrder Traversal कैसे निकालना है, PreOrder PostOrder कैसे निकालना है। ये जो ट्रिक है ना यार, ये क्विक एग्ज़ाम के लिए ट्रिक है। अगर आप लोगों को कुछ ऐसा लगता है कि यार मेरा कल है एग्ज़ाम या मेरा एक घंटे बाद एग्ज़ाम और मेरी बच्चों की है बैंड और यार मैंने पूरे सेमेस्टर पढ़ाई करी नहीं, अगर उन बच्चों में से एक हैं आप, तो यार I have got you guys covered too. आप लोग भी कर सकते हो, लेकिन यार पढ़ाई करा करो पहले से, थोड़ा टाइम लगा के वीडियो वीडियो देख लिया करो यार। इतनी अच्छी playlist बना रखी है डेटा स्ट्रक्चर की, उसके बाद भी यार अगर एक घंटा पहले आप लोग एग्जाम के देख रहे हो इस वीडियो को तो यार गलत बात है यार, आप लोगों को पहले देखना चाहिए, ठीक है। आने वाले जो सब्जेक्ट्स हैं और आने वाला जो भी पढ़ने वाले हो उसको देख लेना, सही टाइम पे मेरी playlist एक्सेस कर लेना, ठीक है। आई होप कि ये वीडियो जो है हेल्पफुल रहा होगा और एग्जाम में अगर मार्क्स आए इस वीडियो की वजह से तो मुझे बताना ज़रूर यार, इस वीडियो में आगे कमेंट कर देना कि भाई मेरा जो एग्ज़ाम था वो सुरक्षित हो गया, ठीक है। अगर आपके एग्ज़ाम को इसने सुरक्षित किया इस वीडियो ने तो मुझे ज़रूर बताएं और एग्ज़ाम में ट्रैवर्सल वाले क्वेश्चंस जो आने वाले हैं उनको ज़रूर बनाएं। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.